आज की कहानी से ना मुझे ऐसा लगा जब मैंने इसे पढ़ा कि हाँ, कभी-कभी नेगेटिव जो एनर्जीज़ है ये हमारी लाइफ में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ले आती है। यानी भूत प्रेत की कोई घटना ऐसी हुई कि लाइफ ट्रैक पर आ गई, प्रॉब्लम्स जो थी वो अब लाइफ से हट गई, या प्रॉब्लम जो हो सकती थी लाइफ से हट गई, और वो भी एक प्रेत की वजह से। ये कोई अच्छा प्रेत नहीं था, था वो ही जिसको हम एक डरावना अनुभव करके याद रखते हैं। खैर, क्या हुआ विस्तार से बताता हूँ। नमस्कार, मैं नितिन हूँ, ये है chacha ke facts. भोले बाबा आप पर, हम पर, सभी पर कृपा करें। जय भोलेनाथ। आज का जो ये अनुभव है दिल्ली से है, जैस्मीन की कहानी बता रहा हूँ। और हाँ, अगर आप पहली बार आए हैं तो यहाँ मैं फैक्ट, ईश्वर से जुड़े चमत्कार, रोचक पुरानी कथाएं, तीसरी शक्ति के प्रकोप डिस्कस करता हूँ और सभी मैं कहानी के माध्यम से समझाता बताता हूँ। आज की कहानी जैस्मीन की है, रहने वाली एक जॉइंट फैमिली की है और दिल्ली से है। फिलहाल पहला इंट्रो आएगा, उसके बाद मैं विस्तार से सुनाऊंगा, थोड़ा सा रफ्तार से सुनाऊंगा और एक ही भाग में होगी। और पक्का वादा करता हूं आपसे कि कहानी सुनाते वक्त इधर उधर नहीं जाऊंगा। अभी इंट्रो फिर शुरू करता हूं। हर हर महादेव। कहानी शुरू करने से पहले आपसे हर बार की तरह फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि मैं करता रहूंगा जब तक आप मानोगे नहीं। ये लाइक है, शेयर है, कमेंट है, यहाँ सब्सक्राइब है, ये किस लिए है? ये दबाने के लिए है। आप इन्हें दबा सकते हैं, इसका आनंद ले सकते हैं। सब्सक्राइब करते ही बेल आइकन आएगा, फिर ऑल आएगा, फिर हो गया काम, इससे ज़्यादा कुछ करना ही नहीं होता। और ये लाइक करके कमेंट में लिख दीजिए आपका नाम, कौन सी जगह से वीडियो देख रहे हो बता दो। इससे मुझे भी अच्छा लगेगा कि मेरा मित्र एक और बना है ना। अच्छा लगता है मुझे, पता चलता है सबके बारे में। और धीरे धीरे परिवार बढ़ रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। कहानी जैस्मीन की है, दिल्ली की रहने वाली है, जॉइंट फैमिली से है और फैमिली में जो पैसों का उतार चढ़ाव चलता रहता है वो ऐसा है। जैस्मीन ने एक मार्केटिंग का जॉब किया है, उस पर तीन साल का अनुभव है, लेकिन यहाँ ये वो टारगेट अचीव नहीं कर पा रही थी जो इनके ऑफिस से उम्मीदें हैं कि आप इतना टारगेट करेंगे, तीस क्लाइंट होने चाहिए, तो ये वहाँ तक नहीं पहुँच पाती हैं। इन्होंने उसी कंपनी में शुरुआत करी थी, कोई एक प्रोडक्ट था, कोई सामान था जिसे बेचना होता था, उसमें भी वो सफलता हासिल नहीं हुई। घर घर जाकर वो सामान बेचा इन्होंने, कोशिश करी, लेकिन तीन साल का अनुभव इनको मतलब कामयाब नहीं कर पा रहा था। इनकी हाइट बहुत ज़बरदस्त थी। हाइट जैसे लड़कों में होता है कि नॉर्मल हाइट छः फीट मानकर चल लेते हैं आ, कि हाँ इसके बाद जो हाइट होती है वो थोड़ा दिखता है कि हाँ छः फुट एक इंच, छः फुट चार इंच। ऐसे महिलाओं में, लड़कियों में कहा जाए तो पाँच फीट दस इंच की अगर हाइट होती है तो हाँ वो भीड़ में थोड़ा अलग दिख जाती है। यहाँ जो ये गुड़िया है इसकी हाइट छः फीट एक इंच है, तो भीड़ में अलग दिख जाती है। और ये अपने घर में ऐसा नहीं कि अकेली बड़ी गुड़िया है, इनके मतलब कज़न भाई बहन सभी लोग हाइट में बहुत ज़्यादा थे, अच्छे थे।
तो बार बार इनकी हाइट को लेकर एक इन्हें कमेंट बहुत मिलता था, अरे तू तो मॉडलिंग में जा, तुझे हाइट इतनी अच्छी है, तेरी पर्सनैलिटी इतनी अच्छी है, तुझे तो मॉडलिंग में। देखिए मॉडलिंग ठीक है, हर आ, कोई जा सकता है, जिसके पास कॉन्फिडेंस है वो कोई नई फील्ड में जा सकता है। और ज़रूरी नहीं है, बहुत से लोग सोच कर चलते हैं कि अगर हम खूबसूरत दिखेंगे, सुंदर दिखेंगे तभी मॉडलिंग। अरे नहीं, ऐसे ऐसे चेहरे बता दूंगा जिन्हें आप रात में देख लो तो कहोगे कि हाँ भूत प्रेत होते हैं। लेकिन वो एक मॉडल, एक मिनट, हंस किस बात पे रहे हो? मैं कहानी में आपको कनेक्ट करने के लिए ये चीज़ बता रहा हूँ, हंसते नहीं है ऐसे। मैं हॉरर स्टोरी सुना रहा हूँ, हाँ, तो इसमें हंसी नहीं आती है, ठीक है। कोई सोचेगा कि कैसा बंदा है, क्या सुना रहा है, हॉरर स्टोरी लिखा हुआ है और हमें तो स्माइल आ रही है। तो जो नए लोग हैं सोचेंगे कि ये कोई तरीका है सुनाने का, कुछ डरा, भूत प्रेत की फ़ोटो दिखा, पिक्चर दिखा, बैकग्राउंड म्यूजिक थोड़ा हॉरर, सामान वामान गिरा, कुछ दरवाजे खोल, कुछ। मैं कुछ भी नहीं करता, बस आकर बैठकर सुनाकर चला जाता हूँ। और ये आप सभी का बड़प्पन है, प्यार है कि ऐसे में भी मुझे पसंद कर लेते हो। मतलब मुझे तो छोड़ो, मुझे कौन पसंद करता है, मतलब कहानी को पसंद करते हो। खैर, मैंने आपको बता दिया कि चेहरे से मॉडलिंग का कोई लेने देना नहीं है। हाँ ठीक है, आप सुंदर दिखते हैं तो दिखो, ठीक है, अच्छी बात है, गुड फॉर you, but ऐसा नहीं है। मॉडलिंग आज की डेट में एक अलग स्तर पर पहुंच गया है। इनको ये कमेंट बहुत बार मिला था कि तुझे मॉडलिंग में जाना चाहिए। इसने एक बार घर पर जिक्र करा मम्मी पापा से, तो उन्होंने कहा बेटा देख, हम ना मतलब ठीक है जॉइंट फैमिली में रहते हैं, तू अच्छी खासी पढ़ी लिखी है, लेकिन हमारी सोच ना आज भी ऐसी है कि गुड़िया इस फील्ड में नहीं, ये मॉडलिंग, एक्टिंग या ये सब नहीं, तू किसी भी ऑफिस वाली जो जॉब होती है उसमें देख ले, कहीं भी तुझे जाकर रहना हो, हम दिल्ली रहते हैं, तू बेंगलोर जाकर ऐसी जॉब करनी हो कर ले, लेकिन बेटा मॉडलिंग के लिए बार बार मत बोलो। इसने कहा मम्मी मैं मॉडलिंग ऐसा नहीं कि आप उस शब्द को लेकर कुछ और अपने दिमाग में इमेज बना लो, मैं कोई प्रोडक्ट के लिए जिसके लिए भी करूँगी वो अच्छा होगा, आप सब हाँ करोगे तभी हाँ करूँगी। देखिए आप अपने मन से बहुत सारी बातें बना लो, लेकिन जब मार्केट में उतरते हैं ना तो बहुत सारे ऐसे भी काम करने पड़ जाते हैं जिसके लिए हम तैयार नहीं थे। उसके पीछे एक बड़ी वजह है कि हमें सफल होना है, पैसा कमाना है। ठीक है, मैं वॉइस ओवर आर्टिस्ट हूँ, मैं वॉइस ओवर करता हूँ। कभी कभी ऐसे वॉइस ओवर भी किए हैं मैंने, जिसे आपको बताऊंगा तो आप कहोगे कि नितिन जेका बात हुई जेका कर रहे हो। हाँ, मतलब मंत्री जी के वो स्पीकर चलते हैं ना, जी हाँ आपको देना होगा यहाँ पर अपना कीमती वोट, ये ये सब भी किया हमने और कर ही रहे हैं। तो भैया आदमी मेहनत करता है, दो रुपया जुड़ जाए अच्छी बात है। तो ये सभी लोग के साथ है। आप भी अपना जब जॉब करते हैं तो कभी कभी होता है ना कि ऊपर से एक फ़ाइल ऐसी आ गई, यार ये क्यों भेज दी, और ये काम तो मेरा था भी नहीं, ये तो पड़ोसी का काम था, मुझसे क्यों करा रहे हो, लेकिन करना पड़ता है।
अब इसने माता पिता को कन्विंस तो किया, उन्होंने भी ये कह दिया था कि ठीक है, अगर कोई ऐसी प्रोडक्ट होता है जिसे तू कर सकती है और जो ज़्यादा अजीब सा ना हो, समझ रहे हो ना कुछ चीज़ें, तो देख ले एक बार ट्राई करके। इसने अपनी एक फ्रेंड को फ़ोन किया कि मम्मी पापा राज़ी हैं, बड़ी बहन ने भी हाँ कर दी और जो बड़ा भाई है वो भी कहता है कि ठीक है, जब तुझे मार्केटिंग में ऐसा लगता है कि मैं सक्सेसफुल नहीं हो रही हूँ तो फील्ड बदलने में कोई दिक्कत नहीं है। उस लड़की ने कहा कि मेरे पास एक जगह से ऑफ़र है, वहाँ जाना है, इंटरव्यू देना है और उनको कोई नए मॉडल की तलाश है, किस चीज़ का है, मतलब मुझे कुछ बता। देख वो सारी बातें तो मुझे भी नहीं पता, मेरे साथ चल। उसने कहा चलो ठीक है। अब जब ये वहाँ पर पहुँची तो भाई साहब पहली बात तो मैंने आपको बताया इसकी हाइट बहुत ज़ोरदार है, ये सबसे अलग दिख रही थी। मतलब इंटरव्यू से पहले एक ये चर्चा का विषय बन चुकी थी कि इस लड़की का तो सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। कमाल की बात है। वहाँ जाकर जब बातें हो रही थी तो पता चला एक कोई बड़ा ब्रांड है जो कि अपने जीन्स का ऐड कर रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। बड़ा अच्छा लगा इसे सुनकर कि अगर ऐसा मिल जाता है तो अच्छी बात है। जब ये वहाँ जाकर बैठी है इंटरव्यू के लिए, उससे पहले ही इसको हाँ कर दिया गया कि दो लड़कियाँ और सिलेक्ट हमें करनी है, लेकिन आप फाइनल हैं, आप ये पढ़ लीजिए, इतने पैसे मिलेंगे और कुछ बीस पच्चीस जो भी फ़ोटो खींचनी थी और आपको जो जीन्स दिया जाएगा ये आप अपने पास भी रख सकते हैं, मतलब ये आप यूज़ करने के बाद आपका ही है। चलो जी, मिडिल क्लास फैमिली में एक ये बहुत बढ़िया बात है कि हमें जब कोई चीज़ मुफ्त मिल रही होती है तो उस चीज़ में कोई कमी नहीं होती है ना, कितना परफेक्ट है, कितना अच्छा है, है ना। मतलब मुझे तो ऐसा लगता है, आपकी सोच हो सकता है अलग हो। दूसरे की थाली का लड्डू हमेशा बड़ा और स्वादिष्ट दिखता है। इस गुड़िया ने हाँ कर दिया क्योंकि पैसे इसे उतने मिल रहे थे जितनी इसकी दो महीने की तनख्वाह थी। मार्केटिंग की जॉब और इसमें मतलब पैसे तो इसके ज़्यादा है, ऑफकोर्स है, उसकी साठ दिन की मेहनत थी और यहाँ पाँच छः घंटे का काम है और उसके साथ जीन्स का ही डेनिम, जीन्स का ही जैकेट, एक तरह का जीन्स का ब्रांड का कुछ था जो भी था। इसने घर आकर जब बताया तो घर वाले बहुत खुश कि कब जाना है, बताया गया। लोकेशन घर के ज़्यादा दूर भी नहीं थी, अरे सब कुछ बहुत बढ़िया, गाड़ी आएगी, गाड़ी छोड़कर जाएगी और बढ़िया, और दिन दिन का शूट है, इसमें शाम और रात होती ही नहीं है, अरे बहुत बढ़िया, ऐसी कंपनी मिलती रहे तो बेटा हम कहीं से कहीं पहुंच जाएंगे। घर में जो जॉइंट फैमिली के बाकी लोग थे उन्हें दिक्कत हो रही थी कि ऐसा है कि अभी तो फ़िलहाल ये सब कुछ ठीक मिल रहा है, बाद में ना जाने क्या क्या कैसा कैसा आएगा और ये सब कुछ ठीक नहीं। उन्होंने कहा यहाँ कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आपकी मर्ज़ी है तो करो, नहीं है मर्ज़ी तो मत करो। आपको लगता है कि नहीं इस ड्रेस को पहनने में मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, दूसरी कंफर्टेबल है, वो आएगी करेगी चली जाएगी। ये आपकी सोच है या ये उसकी सोच है कि मुझे इसमें कोई इशू नहीं, मैं कुछ भी पहन के मुझे दिक्कत नहीं है। या ऐसे ही आदमी आगे भी बढ़ता है और बहुत से लोग कभी-कभी इसी बात से पीछे रह जाते हैं।
वो क्या सोचेगा अगर हम भी सोचेंगे तो फिर वो क्या सोचेगा, समझ गए? मतलब कि वो क्या सोच रहा है हमारे बारे में, अगर वो भी हम ही सोचेंगे तो फिर वो क्या सोचेगा। ये बात मेरे को दोबारा बोलने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि ये सोचना आपका काम है कि आप क्या सोचेगा। क्या बोल रहा हूँ मैं, कहानी से बहुत ज़्यादा इधर उधर हो गया, सोचेगा सोचेगा चल रहा है। ये एडिट कर देना सब, नहीं किया तो तुम्हारी तनख्वाह खा जाऊंगा मैं। हाँ, होता क्या है कि इसके दो एक प्रोजेक्ट तो अच्छे रहे। तीसरा प्रोजेक्ट एक बुक के लिए था, उसके कवर पेज का कोई फ़ोटो शूट होना था। ये कोई डरावनी सी किताब है, उसके लिए उन्हें कोई मॉडल चाहिए था, और मॉडल इसमें चेहरे पर उसके डरावना सा मेकअप होना था। इसने कहा कि हाँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें फेस आएगा, आंखें बड़ी करके दिखानी है, और उसके चेहरे को आधा इंसान बनाएंगे और आधा एक डरावना चेहरा बनाएंगे। इसके फेस के कट वगैरह जो थे वो इतने बेहतरीन थे कि एकदम इसे हाँ कर दिया गया कि अगर आप तैयार हैं तो ये पैसे हैं और तीन फ़ोटो क्लिक होंगी। और इसने कहा ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कब आ सकती हैं? उसने कहा आप मुझे बताइए कब आना है, आप कल आ जाइए और ये आपका एडवांस है। वो घर आई, घर पर बता, पापा ने हंसकर कहा कि अरे मेरी गुड़िया को मेकअप की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही मेरे को बहुत सी दिख रही है। मम्मी, बहना, भैया सब लोग हंस रहे हैं कि पापा मजाक मत क्या करो। देखो देखिए, घर में जब चार पैसे आते हैं तो चेहरे सभी के खिले होते हैं, लेकिन उसके साथ साथ कभी ये जो होने वाला है आगे, ये भी आ जाता है। उन लोगों ने एक लोकेशन बताई इसको, मतलब मैसेज पर कि आपको यहाँ आना है। इसने कहा कि मेरे को आप क्या गाड़ी भेज सकते हो? उन्होंने कहा हाँ, लेकिन गाड़ी आपको दो घंटे बाद लेगी, अभी फ़िलहाल वो किसी दूसरे मॉडल को लेने गई है और वहीं से लेके आप तक आएंगे और थोड़ा लेट हो जाएगा, अगर आप अपने आप आ जाओ तो ज़्यादा बेहतर है। उसने कहा नहीं, मैं अपने आप नहीं आ सकती और ये जगह मैंने देखी भी नहीं है, मैं रुक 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 जाऊंगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने कहा ठीक है। अब गाड़ी का इंतज़ार करते हुए दोपहर के चार बजे से शाम के सात बज गए। इसने दोबारा फ़ोन करा, उन्होंने कहा कि आपको अभी तक तो आ जाना चाहिए था, एक काम करते हैं हम पूछते हैं। गाड़ी वाले को भी फ़ोन पर लिया गया, मतलब कॉन्फ्रेंस कॉल चल रहा था। उसने बताया कि मैं मैडम को लेकर निकल चुका हूँ। क्या क्या बात कर रहे हो आप, मैं अपने घर पर हूँ। उन्होंने कहा मैडम कैसी कैसी बात, एक मिनट सर मैं आपकी मैडम से बात कराता हूँ। उसने गाड़ी रोकी और जब वो पीछे पलटा तो गाड़ी में कोई भी नहीं था। अब ये घबरा गया एकदम, फ़ोन छूटा उसके हाथ से। दोनों जने पूछ रहे हैं, वहाँ से वो जो मतलब इस प्रोजेक्ट का मालिक है वो पूछ रहा है और यहाँ से जो मॉडल है घर पर है वो पूछ रही है कि भैया क्या बात हो गई, हेलो हेलो भैया क्या बात हो गई। उसने फ़ोन उठाया और कहता है कि साहब मेरी गाड़ी में मैंने भूत देखा है। क्या बेकार की बातें कर रहा है। कह रहा मैं उन मैडम को जो आपने बताई थी उनको लेकर ही गाड़ी में आया हूँ। उस लड़की ने कहा कि आप कैसी बातें कर रहे हो, मैं घर पर हूँ, मेरे घर कोई गाड़ी नहीं आई। आपके घर का एड्रेस क्या है? इसने घर का एड्रेस बताया। ब्लॉक कौन सा है? इसने बोला ए ब्लॉक। कह रहा मैंने गलत सुन लिया था, मैं शायद बी ब्लॉक में से उसी नंबर से किसी गुड़िया को लेकर आया था। अरे तो वो लड़की गई कहाँ? मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा, मैंने गाड़ी तो बीच में कहीं रोकी नहीं, और कितनी देर हो गई तुम्हें गाड़ी चलाते हुए? उसने कहा मुझे आधा घंटा हो गया। आधा घंटा हो गया और तुझे पता ही नहीं है कि तेरी गाड़ी में कोई बैठा है नहीं बैठा है। कह रहे साहब हमारा देखिए आप भी जानते हैं कि ऐसा काम है कि नज़र हम सामने ही रखते हैं, हम बार बार शीशों में नहीं देखा। अब मैं क्या बोलूँ आपको, मेरी गाड़ी में मैंने भूत देखा है। तू उस घर दोबारा जा सकता है? कह रहा जी बिल्कुल नहीं जा सकता, बस आप मुझे ये बता दो कि इन दीदी का मकान कहाँ है जिनको मुझे लेने जाना है, और मैं दो एक दिन की अब छुट्टी कर रहा हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं तो सीधा हनुमान जी की शरण में जाऊँगा, मेहंदीपुर जाना बहुत ज़रूरी है। अरे तू कितना अजीब तरीके से रिएक्ट कर रहा है। ठीक है बाबा के दर्शन करने कर लो, मना नहीं है, लेकिन तू किसी भी बात को कहीं भी जोड़ रहा है। कोई डरावनी पिक्चर देख ली थी क्या तूने? उसने कहा मैंने कुछ नहीं देखा साहब, और मैं सही सही बोल रहा हूँ, मैंने कोई ऐसा नहीं कि मैं नींद में गाड़ी चला रहा हूँ। आप गुड़िया एक काम करिए, मुझे आप फ़ोन करिए और लोकेशन बताइए और मैं गाड़ी लेकर आ रहा हूँ। उसने ऐसा ही सब कुछ करा। इनके घर पर गाड़ी आकर रुक गई थी। उसके लिए ये चाय बनाकर लेकर गई और कहती है कि भैया पहले चाय पी लो, थोड़े नॉर्मल हो जाओ। उसने कहा हाँ बिटिया मेरे को इस टाइम चाय सही है, थोड़ा अजीब लग रहा है मुझे। अब यहाँ भैया भी बाहर आ गया था, पापा भी बाहर थे। पूछते हैं इससे कि आपको क्या लग रहा है, क्या हुआ था? इसने बताया कुछ आधी अधूरी सी बात, किसी को आपने गाड़ी में पिक किया था, कहाँ? ये जो बिल्कुल पीछे वाली कॉलोनी है, ग्राउंड के सामने को, कोने का मकान जो है, वहाँ से वो लड़की चढ़ी थी। और उन्होंने कहा वहाँ से आप क्या सोच रहे हो, नींद में चला रहे हो क्या गाड़ी? मतलब कह रहे वो घर तो न जाने कब से बंद है और दस बारह साल तो हमें ही हो गए देखते हुए, वहाँ कोई रहता नहीं है, ऊपर वाला मकान भी बिल्कुल खंडर हो गया है। अरे नहीं, वहाँ से लड़की है जो मेरी गाड़ी में बैठी थी, आप कैसी बातें कर रहे हो, हो सकता है आप दूसरा मकान बता रहे हो। भाई ने कहा कि एक काम करते हैं, मैं क्या आपके साथ गाड़ी में बैठकर वहाँ तक चल सकता हूँ? इसने कहा मैं दूर से मकान दिखा दूंगा, मुझे पाँच मिनट लगेंगे, बस पीछे वाली कॉलोनी है, मैं अभी आपको दूर से मकान दिखा दूंगा। उन्होंने कहा ठीक है। अब इन्होंने गाड़ी घुमाई, जबकि बहुत सब मना भी कर रहे थे, ये गुड़िया भी मना कर रही थी जैस्मीन की, भाई ये सब ज़रूरी नहीं है, छोड़ दो अब, ठीक है, मैं वैसे ही लेट हो रही हूँ। इसने दूर गाड़ी रोक दी और कहा कि देखो वो वाला मकान था। भाई ने भी मकान की हालत दिखाई कि आप भी ध्यान से देख लो कि मकान पूरा खंडर है। आप कह रहे हो कि यहाँ से लड़की बाहर आई थी गेट खोलकर और गाड़ी में बैठी है, और क्या बोल रहे थे आप? अब इसने मकान को ध्यान से देखा। जब ये मकान को देख रहा था तो गाड़ी का जो बाहर वाला शीशा है उसमें हल्का फुल्का इसके पीछे का जो एरिया है, मतलब पीछे की सवारी जहाँ बैठती है, उसमें कॉर्नर के शीशे पर किसी का रिफ्लेक्शन आया।
इसने पलट कर देखा तो गाड़ी में कोई नहीं बैठा और उसमें शीशे में किसी की आकृति बन रही है, रिफ्लेक्शन है कोई लड़की का। ये एकदम गाड़ी से बाहर उतर गया और अपने साथ जो वो बैठे थे उनसे बोलता है कि भैया आप भी उतर जाओ, इस गाड़ी में भूत है। अरे क्या बोल रहे हो आप? नहीं नहीं, इस गाड़ी में भूत है और मैंने अभी किसी को फिर से देखा है। अरे आप ऐसा मत बोलो, यहाँ सब लोग आपको देख रहे हैं कि कैसे रिएक्ट कर रहे हो। एक काम करिए, आप उधर बैठिए, गाड़ी मैं चलाता हूँ। मैं नहीं बैठूंगा, आप गाड़ी लेकर घर तक पहुँचो, मैं पैदल पैदल आ रहा हूँ, मैं नहीं जाऊँगा इस गाड़ी में। अब ये गाड़ी लेकर वहाँ पहुँचा। पहुँचने के बाद जैस्मीन को बताया कि वो भैया पैदल पैदल आ रहे हैं, ना जाने उन्हें क्या मन में डर बैठ गया, गाड़ी में भूत है और क्या बोल रहे हैं। एक मिनट मैं सर को फ़ोन करती हूँ। सर को फ़ोन किया कि सर वो भैया ना जाने किस तरह का डर मन में लेकर बैठ गए हैं, कहते हैं कि गाड़ी में भूत प्रेत है या क्या है, और क्या मेरा भाई गाड़ी चला कर ले आए और उन भाई साहब को हम ऑफिस में छोड़ देंगे क्योंकि वो डर ज़्यादा रहे। उन्होंने कहा भैया को क्यों परेशान कर रहे हो, चलो जैसा आपको कंफर्टेबल लगे करो, और मैं वैसे लेट होता जा रहा हूँ और आज ये हमें ख़त्म करना है, मुझे परसों इसको पब्लिश, बहुत लेट हो जाऊँगा मैं। बेटा आप काम करिए, फटाफट आइए और घर पर बोल कर आना कि आज थोड़ा लेट हो जाओगे, मैं दोबारा बता देता हूँ आपको। नहीं नहीं सर, मैं काम कंप्लीट करके आऊँगी, ये मेरी भी गलती है कि मुझे टाइम से आ जाना चाहिए था। अब वो आए भाई साहब, उन्हें अब एक गिलास पानी पिलवाया, पहले चाय पिलवाई नॉर्मल करने के लिए, अब डर इतना ज़्यादा बैठ पानी पिलवाया जा रहा है। होता क्या है कि यहाँ से भैया गाड़ी चला कर लेकर गए, लोकेशन पे पहुँचते हैं और जब ये गाड़ी से उतर रहे थे सभी लोग, तो वो आदमी इनसे पहले उतरा पहली बार, और फिर गाड़ी को चारों तरफ से चेक कर रहा था। नहीं नहीं सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है। अब जब इन्होंने जैस्मीन को देखा तो वो इनकी तरफ देख रही थी, लेकिन सीधा चल रही थी, मतलब देख इनकी तरफ रही है लेकिन चल सीधी रही है अपने भाई के साथ। सीढ़ियाँ भी वो इस तरह से चढ़कर जा रही थी जैसे यहाँ पर ना जाने कितनी बार आ चुकी है। ये जगह इसके लिए आ, मतलब ये जो लोकेशन है इसके लिए फर्स्ट टाइम है जहाँ ये आ रही है। वो आदमी लगातार, जो ड्राइवर है, लगातार जैस्मीन को देख रहा था। देखते ही देखते उसकी आंखें एकदम सफ़ेद हो गईं। जैस्मीन का जो चेहरा है वो किसी और की झलक देने लगा। इन्होंने चिल्लाकर जैस्मीन को आवाज़ दी, जैस्मीन बेटा। अब जैस्मीन एकदम रुकती है, उनकी तरफ देखती है, उसकी आंखें नॉर्मल हैं। हाँ जी बताइए भैया क्या हुआ? नहीं आ, आप ठीक हो? हाँ हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप इस तरह चिल्लाए क्यों थे? सब लोग आपको देख रहे हैं, क्या हुआ? नहीं नहीं बेटा एक मिनट, जैस्मीन बेटा आप जाओ, एक मिनट बेटा तुम सुनना। जैस्मीन के भाई को बुलाया, आप ना इनके साथ ही रहना, मुझे ऐसा लगता है कि उस चुड़ैल ने जो भी मेरे को प्रेत दिख रही थी आपकी बहन के ऊपर उसने कब्जा कर लिया है। अरे क्या क्या बेकार की बात कर रहे हो आप, ये सब बोलने की ज़रूरत नहीं है, किसी को भी डर लग जाए। और मैं इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा मतलब मानता हूँ, मुझे डर लगता है इन बातों से, मुझसे मत करो। और मेरी बहन ने किसी का क्या बिगाड़ा है? कह रहे मुझे समझ नहीं आता, लेकिन हाँ मैंने इसके चेहरे को बदलते हुए देखा है, इसकी आंखें एकदम सफ़ेद थी, आप ज़रा इसके पास ही रहना। हाँ मैं इसके साथ ही हूँ, thank you आपने इतना बताया। मैं अभी अंदर आए, लोकेशन ठीक ठाक थी, थोड़ा सा डरावनी बैकग्राउंड वगैरह था, और वहाँ पर उनके चेहरे का क्लोज़अप आएगा और फिर पीछे से सब कुछ ये डरावनी। और ये उस टाइम की बात है जिस टाइम बहुत ज़्यादा ये ग्रीन स्क्रीन और वीएफएक्स और ये सब कुछ नहीं था, क्रोमा कीज़ वगैरह ये सब कुछ आप जानते हैं, जो एडिटिंग करते हैं वो जानते होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ। यानी कि आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी, उंगलियों से मेहनत कम होती थी उस वक्त की बात है ये। इसके चेहरे को अच्छे से अब डरावना एक साइड से बनाना था। ये उस कमरे में ग्रीन रूम में बैठी थी जहां इसका मेकअप होना था। कोई बहुत छोटी सी हाइट की एक लड़की आती है, मतलब छोटी का मतलब काफ़ी छोटी, तीन साढ़े तीन फीट की हाइट होगी उसकी। उसके हाथ में ब्रश और एक डिब्बी थी। पहली बात, इतना बड़ा शूट है, ये एक ब्रश और एक डिब्बी से मेकअप नहीं होगा, इसके लिए प्रॉपर एक सेटअप होता है, वो सारी चीज़ें इसके चेहरे पर इस्तेमाल होगी, वाटर कूलर वगैरह पता नहीं क्या क्या लगता है। अब इसने उन्हें देखा और बड़े अजीब तरीके से बोलती है कि इससे मेकअप होगा क्या मेरा? उसने कहा हाँ इसी से मेकअप होगा। नहीं आप एक काम करिए, सर को बुलाइए ज़रा, और आप मेकअप कैसे करोगे मेरा? उसने कहा कि आपको ये कुर्सी से हटना पड़ेगा और मैं थोड़ा हाइट में छोटा हूँ तो मैं इतनी ऊंचाई पे मेकअप कभी नहीं करता। अब ये जब बात कर रही थी उन्हें इस तरह से देखकर बात कर रही थी, ठीक है मैं आपकी हाइट के बारे में कोई बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन मैं मेकअप सिर्फ एक ब्रश और एक डिब्बी से तो नहीं कराऊंगी, आप प्लीज़ सर को बुलाइए। नहीं अभी तो फ़िलहाल मैं किसी को नहीं बुलाऊंगा। अब ये बार बार बुलाऊंगा बुलाऊंगा इस तरह से बोल रही तो इसे कोई अजीब भी नहीं लगा कि बहुत सी लड़कियां बोलती हैं मैं खा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आप मेकअप करोगे कैसे? अगर बाई चांस मैं इस एक ब्रश और एक डिब्बी से राज़ी हो गई कि मेकअप होना है, करोगे कैसे? उन्होंने कहा ये मुझ पर छोड़ो, मेरा काम है। नहीं मैं ये कह रही हूँ कि आप इतनी हाइट है आपकी और मैं कुर्सी पर बैठने के बाद इतनी मैं कैसे? उन्होंने कहा आपको ज़मीन पर आना होगा, ऊंचाई से नीचे उतरो, ज़मीन पर बैठो मेरे सामने। ओके बट ये सब कुछ मुझे बताया नहीं था। और क्या बताया नहीं था?
लेट हो रहे हैं, आप फटाफट से नीचे आकर बैठ जाओ। अब ये नीचे आकर बैठ गई। भाई जैसे देखिए जो प्रोफेशन में मतलब ये सब करता है ना कि ठीक है चल कोई बात नहीं आगे बढ़ते हैं, चल कोई बात नहीं let it be आगे बढ़ते हैं, वो सही में एक अच्छे स्थान पर पहुंच जाता है। आपको बड़ा बनना है ना कर तो ज़मीन मत छोड़ो। खैर ये ज़मीन पर आकर बैठती है। इनसे कहते हैं कि आप एक काम करिए, अपने दोनों हाथों को ऐसे फोल्ड कर लीजिए और आंखें बंद रखिए। इसने आंखें बंद रखी। दो चार पाँच मिनट बाद किसी ने दरवाज़ा खटखटाया कि मैडम क्या हम आ सकते हैं? इसने आंख खोली। अब किसी को देखती है सामने कि हाँ जी, एक मिनट, ये इनके चेहरे पर किसने किया है? ये आ, सर को बुलवाना ज़रा। आप कौन हो? मैडम आप ज़मीन पर क्यों बैठे हो, पहले तो उठकर ये आ, सीट पर बैठिए। अब ये पलट रही थी तो भी इसे रोक दिया कि एक मिनट आप शीशा मत देखिए, एक मिनट मैं सर को बुलाती हूँ। सर को बुलवाया गया। मेकअप की जो टीम थी पूरी, वो आर्टिस्ट को जो मेकअप करेंगे वो पूरी टीम भी आई और सब लोग उसके चेहरे को देख कर कह रहे ये क्या है और ये कैसे हो गया, ये, ये क्या है। अब इसको समझ नहीं आ रहा। ये अपना चेहरा देखने के लिए जैसे ही पलट रही थी तो इनके जो बॉस हैं उन्होंने कहा कि बेटा एक मिनट, आपका चेहरा ये आपने खुद किया है क्या? उन्होंने कहा नहीं, थोड़ा सा आ, किसी से मेकअप कराया था आपने? उसने कहा हाँ, वो एक छोटी सी हाइट की एक लड़की कहूँ औरत कहूँ कोई आई थी। अब जैसे ही उसने ये बोला ना, सब लोग जो बड़े नॉर्मली खड़े थे ना, बस ये देख कर कि अजीब है अजीब है, ये डर रहे थे भाई साहब, तीन चार तो इस कमरे से तुरंत बाहर। जैसे ही इसने बताया कि इतनी सी हाइट की कोई एक औरत आई थी। अब उस आदमी ने पूछा जो इनका मालिक था, कितनी देर पहले आई थी? उन्होंने कहा मुझे उसने बोला कि आंखें बंद करिए, मेकअप वही करेगी और बस वो चली गई। आप सब मुझे इस तरह से क्यों देख रहे हो, क्या हुआ है मेरे चेहरे को? अब जब ये पल मतलब अपने आप को पलट कर देखती है ना, ये बेहोश होकर गिर गई। इसे दोबारा उठाया गया, पानी वानी छिड़का, इसके चेहरे को अच्छे से साफ किया गया। तो एक तो किसी का नाम लिखा हुआ था एक साइड, और इनका चेहरा इस तरह से उसने मेकअप किया था, मतलब लोगों को जो दिख रहा था और इन्होंने भी जो शीशे में देखा, जैसे इधर इनका खाल है ही नहीं, सिर्फ हड्डियां ही हड्डियां हैं, और ये पूरा ऐसा जावड़ा कर दिया कि मतलब मैं साधारण शब्दों में बताऊं तो अगर किसी ने प्रेत ना देखा हो और इसके चेहरे को देख ले तो पता चल जाए कि हाँ प्रेत कैसे होते हैं। इसके मन में ये एक सवाल था, मेरे मेकअप किया जो किया, लेकिन वो अब पूरे सेट पर है कहाँ, क्यों नहीं दिख रही। इसके चेहरे को दोबारा से ठीक करा गया। भाई ने ये सब कुछ देखा और अब वो इसके कमरे से बाहर नहीं जा रहा था कि जो भी हुआ मेरी गलती की वजह से हुआ, मैं इसे छोड़कर बाहर चला गया था, अब नहीं जाऊंगा, जो भी मेकअप वगैरह करना है मेरे सामने करिए।
ठीक है जी, अच्छे से मेकअप हो गया, एक तरफ का बिल्कुल नॉर्मल, एक तरफ का उन्होंने अच्छे से मेकअप कर दिया। मैडम आप एक काम करिए, पाँच दस मिनट का ब्रेक लीजिए और हम जूस भिजवा देते हैं, थोड़ा सा आप रिलैक्स हो, उसके बाद ही हम आ, क्लिक करेंगे। अब ये गई, भाई से बोलती है कि एक काम कर, तुझे भी बाहर घूमना है तो थोड़ा बहुत देर से बैठा है। उसने कहा मैं भी बैठे बैठे थक गया था, तू ठीक है? उसने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जैसे ही गया है, दरवाज़ा बंद पूरा नहीं हुआ, दोबारा से दरवाज़ा खुल गया। अब इसने शीशे में देखा तो वही दोबारा से औरत आकर खड़ी हो गई, एक हाथ में ब्रश, एक हाथ में डिबिया, इसकी तरफ धीरे धीरे चलना शुरू करती है। अब ये शीशे में उसे देख रही है और जो आहट आ रही है वो सुनाई दे रही है कि हाँ शीशे में दिख रही है वो पास आते हुए। ये एकदम बोलती है शीशे में देखते हुए, वहीं रुक जाओ और मेरे चेहरे को छूने की ज़रूरत नहीं है। आपने जो मेकअप किया ना वो किसी को पसंद नहीं आया, दोबारा से हटाकर ये सब किया गया है, और प्लीज़ अब मुझे दोबारा मत बोलना कि ज़मीन पर बैठ जाओ, मेकअप ऐसे ही होता है। अब इसने हंसना शुरू कर दिया उस औरत ने, वो जो आई है छोटी सी हाइट की, अपनी डिब्बी और अपने ब्रश को जो वो लेकर आई थी ज़मीन पर फेंकती है और फिर अब गोल गोल घूमना शुरू। जब ये सब कर रही थी इसने चिल्लाकर बोला कि अरे कोई आई है, प्लीज ये दोबारा से आई है कमरे में, इसे हटाइए यहां से, अरे कौन है औरत। और जब उसने इस तरह से बोला, दरवाजा खोलकर भीड़ वापस से अंदर आई। क्या हुआ क्या हुआ? इसने सब कुछ बताया, ऐसा ऐसा हुआ है अभी मेरे साथ, लेकिन आप अपने चेहरे को छूने क्यों देती हैं? जैसे ये डायरेक्टर ने बोला ना, ये धीरे धीरे अपने आप को देखने के लिए शीशे की तरफ फेस करती है। इसके पूरे फेस पर वो दोबारा से कर गई। इसे समझ नहीं आया ये कि मैंने इस बार हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ चेहरे को छूने नहीं दिया था। इसने रोते हुए अपने चेहरे को एक रुमाल से पूरे को इस तरह से पोंछ दिया कि मुझे कोई मेकअप नहीं कराना, मैं ये क्लिक नहीं करा सकती, मैं यहाँ नहीं रुक सकती। ये अपने भाई से बोलती हैं कि बस मुझे घर जाना है, मैं नहीं कर पाऊंगी। उन्होंने भी, बाकी लोगों ने भी कहा कि ठीक नहीं है, अब ये चली जाए तो ज़्यादा अच्छा है, आज मत करो ये सब, क्योंकि वो जो दिख रही है उसके बारे में बाद में पता चला था कि जिस जगह ये सब सेटअप लगाया था, जिस जगह कर रहे थे, यहाँ पर उस तरह की महिला दिखती में कोई कब्र है किसी की, और उसी के पास ये सब लोग कमरा शूटिंग वैसा बनाना, वो बाद में पता चला था। लेकिन इस लड़की ने उसके बाद से मॉडलिंग ही छोड़ दी। इनके माता पिता ने इनके उस फैसले को भी हाँ करा था कि तुझे मॉडलिंग करनी है, और इसने मॉडलिंग छोड़ दी। इस बात में भी उसका साथ दिया। ये कहते हैं कि हम अपनी जगह, मतलब जिस भी अपने ईश्वर को ये मानते हैं, जो जो इंडिया की टॉप ऐसी जगह है जहाँ पर भूत प्रेत उतारे जाते हैं, जबकि मेरे पे कुछ भी नहीं था, फिर भी हम वहाँ पर गए थे, दर्शन करे आए। और बहुत से ऐसे धर्म में जो कि हम फॉलो नहीं करते, उधर भी हम गए। इसे कहते हैं मन में डर बैठना। इनके भाई से भी पूछा गया था तो उसने कहा कि मैंने मतलब बाहर स्टूडियो में भी और अंदर जब मैं इसके साथ था, किसी को ऐसे महिला को नहीं आते देखा था। जो देखा, जिसने देखा, वो अकेली यही थी। आज के अनुभव में इतना ही। कैसा लगा बताना ज़रूर। So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है। मुलाकात करूंगा एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। धन्यवाद।